Hello friends, welcome to study with Crazy Guru. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग DRDO CEPTAM 10 A and A की ओर से जो जॉब नोटिफिकेशन निकला है, जो कि Stenographer के लिए है, क्लर्क। क्लर्क में क्या आ जाता है? Administrative assistant and store and security assistant. Driver, driver में क्या आ जाता है? Vehicle operator and fire engine driver और फायरमैन। इतने सारे पोस्ट पे जो दस सौ इकसठ पोस्ट पे जॉब नोटिफिकेशन निकला था, इसमें जेटीओ है, लेकिन जेटीओ का सिलेबस अलग है, उसमें Reasoning नहीं पूछा जाएगा। बाद बाकी इतने सारे जो पोस्ट है इसमें क्या पूछे जाएंगे? 75 क्वेश्चन 75 मार्क्स के पूछे जाएंगे और 1 आवर का एग्जाम होगा। और ये 75 क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाएंगे? एप्टीट्यूड से, Reasoning से, General Awareness से और जनरल इंग्लिश से। ये चारों सब्जेक्ट से आपसे ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो क्या है, बहुत सारे स्टूडेंट है, सर Previous Year Question बताइए ना, Previous Year Question बताइए ना, ये सब इतने सारे जो पोस्ट में पूछे गए हैं, तो उसी का आज हम लोग Previous Year का जो क्वेश्चन का जो सीरीज है Reasoning का Class 1 करने जा रहे हैं। और इसी तरह Class 1 से लेके जब तक एग्जाम डेट नहीं आ जाता है, जब तक एग्जाम नहीं हो जाएगा, तब तक क्लास आते रहेगा। साथ में सब्जेक्टिव क्लास का भी वीडियो आते रहेंगे। ओके, और ये क्वेश्चन जो Previous Year का क्वेश्चन प्रकार है, सेम इसी पैटर्न पे एग्जाम में पूछे जाएंगे। और ये जो क्वेश्चन पे ये क्वेश्चन है, ये DRDO में बोले या एसएससी में बोले, कहीं ना कहीं ये हाल फिलहाल में ही क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो वही क्वेश्चन बार बार मतलब क्या रहता है, पैट-, पैटर्न लोग चेंज कर, जो क्वेश्चन का है वो इधर उधर अंक चेंज कर देते हैं, पैटर्न चेंज कर देते हैं, लेकिन पूछने का जो तरीका रहता है वो सेम रहता है। ओके, तो वही Previous Year हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। लेकिन ये नंबर क्यों दिया गया है सर, ये तो बता दीजिए। देखिए, ये नंबर उन स्टूडेंट के लिए दिया गया है जो अभी तक हमारे ई बुक नहीं लिए हैं। ई बुक बोले तो देखिए, study with Crazy Guru team के द्वारा ई बुक तैयार किया गया है। ये ई बुक कितने की है? मात्र सेवेंटी रुपीज़ की है, जिसमें आपको चारों सब्जेक्ट यानी कि बोले तो ऑल सब्जेक्ट DRDO में जो पूछे जाएंगे, एप्टीट्यूड भी, Reasoning भी, General Awareness भी और जनरल इंग्लिश भी, चारों सब्जेक्ट का पहले तो ई बुक सेंड कर दिया जाएगा। ई बुक बोले तो पीडीएफ फॉर्मेट में आपको व्हाट्सएप पे सेंड किया जाएगा। आप इस नंबर पे पेमेंट करके, ये जो नंबर दिया गया है इस पे पेमेंट करके इसी नंबर पे व्हाट्सअप कीजिएगा, मैं आपको ई बुक सेंड कर दूंगा। उसके बाद आपका जो ब्रॉडकास्टिंग, ए, ग्रुप है उसमें आपको ये, ए, जोड़ दिया जाएगा आपका नंबर। जैसे जैसे क्लास ये Previous Year का हो या कोई भी Current Affairs का क्लास होते जाएगा, ये नोट्स भी आपको प्रॉपर मैसेज फॉर्मेट में, पर्सनल मैसेज में जाते रहेगा। तो आपको टेंशन नहीं लेना है, बस आप खु-, आप खुश, आपको क्या करना है, खुशी खुशी तैयारी करना है। और हम ये सेवेंटी रुपीज़ मेंटेनेंस चार्ज लिया जा रहा है, ताकि आपको जैसे भेजने में हमारी टीम द्वारा वर्क किया जा रहा है तो टीम का कुछ, कुछ देना पड़, पड़ता है ना, तो उनके लिए ये seventy rupees first time payment करना पड़ता है। उसके बाद हमारे स्टडी विथ Crazy Guru में आप जुड़ जाते हैं। उसके बाद आपको कभी भी पेमेंट नहीं करना है DRDO एग्जाम के लिए जो भी मटेरियल होगा वो टाइम टाइम पे आपको सेंड किया जाएगा। ओके, तो seven five six four eight six four four five nine यही नंबर है, इसी नंबर पे पेमेंट करना है। गूगल पे कीजिए, फ़ोन पे कीजिए या पेटीएम कीजिए और पेमेंट स्क्रीनशॉट इसी व्हाट्सएप पे भेजना है। आपको ई बुक सेंड कर दिया जाएगा। उसके बाद टाइम पे ये सारे जो नोट्स वगैरह है, ये जो पढ़ाया जा रहा है, सारे सेंड किया जाएगा। ओके, उसके बाद देखते हैं क्या है आज का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, देखते हैं। दिए गए कथन और निष्कर्ष को ध्यानपूर्वक पढ़े, यह मानते हुए कि कथन में दी गई जानकारी सत्य है। क्या सत्य? सबसे पहले मान लेना है कि जो कथन बोला गया है ये सत्य है, भले वह सामान्य रूप से ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत हो। मतलब क्या अपने सामान्य जीवन से वो क्या हो, भिन्न, मतलब अलग प्रतीत हो, लेकिन आपको सत्य मानना है। तय करें कि निष्कर्ष में से कौन सा निष्कर्ष तार्किक रूप से कथन का अनुसरण करता है। यानी कि जो निष्कर्ष है वो कथन का अनुसरण करना, मतलब पालन कर रहा है कि नहीं, ये पूछा है। तो कथन देखिए, क्वेश्चन में कथन क्या दिया है, तो देखिए कथन है अपना कुछ एक्स एम है। तो इसका देखिए फिगर के अनुसार बनाया जाता है। कैसे फिगर के अनुसार बनाया जाता है, तो कैसे फिगर रहता है तो हम आपको बताते हैं। जैसे देखिए कुछ वाला रहे ना, कुछ एक्स एम है तो कुछ ऐसे एक्स हो सकता है या कुछ एम ऐसे हो सकता है, या इसी को हम लोग सेकेंड फिगर में ऐसे भी बना सकते हैं। देखिए कुछ एक्स एम है, क्या है, कुछ एक्स है, कुछ एक्स एम है, तो कुछ एक्स यानी कि यहाँ पे एक्स तो ये हो गया बहुत बड़ा, इसी के अंदर क्या आ जाएगा, एम आ जाएगा। तो इसके अंदर ही एक्स कुछ एक्स एम है तो है ना, तो ये ऐसे भी फिगर बनाया जाए, या कुछ वाला में अच्छा रहेगा ऐसे वाला रहता है, लेकिन यहाँ पे सॉल्यूशन में इस तरह दिया है तो हम लोग इस तरह कुछ एक्स है वो एम है। और क्यों ये इसके अंदर बना है तो देखते हैं नेक्स्ट जो कथन दिया है, सभी डब्ल्यू एक्स है। क्या है, सभी डब्ल्यू, तो सभी डब्ल्यू यानी कि ये एक्स ये बड़ा वाला है तो इसके अंतर्गत ही आ जाएगा ना, क्या डब्ल्यू आ जाएगा। क्या है कि यहाँ पे एम से नहीं किया है तो ये हम लोग बीच में मान के चलते हैं कि डब्ल्यू ये एक्स के और ए, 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 एक्स के एम और एक्स के बीच में आ गया। ओके, तो याद रखिएगा इस तरह का कुछ कथन का क्या फिगर बना। उसके बाद हम लोग निष्कर्ष देखते हैं। निष्कर्ष देखते हैं क्या, कुछ एम डब्ल्यू नहीं है। क्या है, कुछ एम है जो डब्ल्यू नहीं है। कहाँ पे देख, देखते हैं, देखिए कुछ एम, एम ये है और डब्ल्यू इससे बाहर है, तो इससे बाहर है यानी कि ये तो पूरा डब्ल्यू के अंतर्गत एम आ गया ना। अगर मान लीजिए कुछ एम एक्स रहता और यहाँ बोल दिया है कि सभी क्या है, सभी सभी डब्ल्यू एक्स है, तो ऐसे भी बन सकता था। तो यहाँ भी मान लीजिए ये एम है तो कुछ ना कुछ डब्ल्यू और डब्ल्यू और जो एम है वो मान लीजिए ये एम है और ये डब्ल्यू रहता और ये बड़ा वाला एक्स है, तो ये कुछ ना कुछ एम एक्स तो रहता ही नहीं, तो ये तो अनुसरण यहाँ से भी सेकेंड फिगर से भी अपना समाप्त हो रहा है। ओके, तो ये अनुसरण गलत है। उसके बाद कोई भी डब्ल्यू एम नहीं है, सेम वही देखिए कुछ एम डब्ल्यू नहीं है, यहाँ बोला है कोई भी डब्ल्यू एम नहीं है, तो देखिए यहाँ इस भी फिगर में देखिए डब्ल्यू ये है और एम ये है, तो ये कुछ तो कुछ तो मिलता जुलता रहा है ना, भले ये वाला नहीं मिला लेकिन ये वाला जो पोर्शन है वो मिल रहा है ना, तो ये अनुसरण क्या दो भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। जो कथन के अनुसार अनुसरण जो, जो निष्कर्ष है अनुसरण नहीं करता है, निष्कर्ष दो भी गलत हो जाएंगे। कुछ एम एक्स नहीं है, कुछ एम यहाँ तो पहले ही बोल दिया है कथन, ये तो मतलब इमेज में नहीं जाएगा, कुछ एक्स एम है, तो यहाँ कैसे हो जाएगा, कुछ एम एक्स नहीं है, हो सकता है नहीं ना, तो ये भी थ्री भी नहीं, टू भी नहीं, अनुसरण जो निष्कर्ष है वन टू थ्री में से कोई नहीं करता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर ए फॉर आगरा हो जाएगा। बोले तो क्या, कोई भी निष्कर्ष अनुसरण नहीं करता है, क्या कोई भी जो निष्कर्ष है वो अनुसरण नहीं करता है, ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सेम वही कथन और निष्कर्ष, कथन और निष्कर्ष एक से दो क्वेश्चन आएगा ही आएगा, इसलिए हम हर एक सीरीज में, हर एक प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन ये सीरीज लाएंगे, क्लासेस लाएंगे, इसमें कथन और निष्कर्ष का क्या क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा ही। ओके, चलिए देखते हैं। दिए गए कथन और निष्कर्षों को ध्यानपूर्वक पढ़े और यह मानते हुए कथन में दी गई जानकारी सही है। फिर से बता दें कि दी गई जानकारी भले वो अपने जीवन से भिन्न हो, लेकिन आपको ये मानना है कि कथन में जो जानकारी दिया गया है वो सत्य है। उसके बाद भले वह सामान्य रूप से तथ्य ज्ञात तथ्यों से भिन्न प्रतीत हो, जो अपना सामान्य जीवन से, तय की करे कि दिए गए निष्कर्षों में से कौन से निष्कर्ष कथन को तार्किक रूप से अनुसरण करता है। तो ये अनुसरण जो निष्कर्ष है, ये कथन को निष्कर्ष है जो कथन को अनुसरण करता है कि नहीं, ये पूछा है। तो देखिए सभी मिठाइयाँ आहार है, सभी मिठाइयाँ, मिठाई ये हो गया, आहार, आहार बोले तो फूड, ये एम हो गया, सभी यानी कि ये वाला फिगर इसमें बनेगा, ये सभी मिठाइयाँ ये हो गया, फूड जो आहार है ये हो गया। उसके बाद सभी आहार स्वास्थ्यकर है, सभी यानी ये इसको घेर लेगा पूरा फूड को, यानी कि ये हेल्थ, हेल्थ है जो स्वास्थ्य, स्वास्थ्यकर है, हेल्थी है, वो पूरा किसको, फूड को घेर लेगा। यानी मिठाई ये छोटा सा, छोटा सा चोमू हो गया, ये फूड वाला ये हो गया बीच वाला, क्योंकि स-, सभी मिठाई आहार है, तो आहार यानी कि आहार के अंदर ही नहीं ये मिठाई आ जाएगा। और उसके बाद सभी आहार स्वास्थ्यकर है, यानी कि हेल्थ, हेल्थी है, तो क्या है, स्वास्थ्यकर है, तो ये फूड के, फूड ये बड़ा जो स्वास्थ्य, स्वास्थ्यकर वाला है ये बड़ा हो जाएगा ना। तो निष्कर्ष देखते देखिए कुछ इस तरह का इमेज बन जाएगा। देखिए स्वीट्स यानी कि मिठाई बोला है, सभी जो स्वीट्स है वो फूड है, तो ये फूड हो गया, फूड के अंदर ये स्वीट्स आ गया, फूड के अंदर ही आ जाएगा। उसके बाद सभी जो फूड है वो हेल्थी है, तो हेल्थी है तो ये देखिए हेल-, जो हेल्थ फूड है तो यहाँ इसके अंदर ही ये फूड आ जाएगा ना, तो हेल्थ के अंदर फूड आ गया, फूड के अंदर स्वीट्स आ गया। उसके बाद क्या है निष्कर्ष देखते हैं, कुछ मिठाइयाँ स्वास्थ्यकर है, तो कुछ मिठाई, मिठाइयाँ स्वास्थ्यकर है, बिल्कुल सही है। देखिए मिठाई यहाँ है और क्या है जो स्वास्थ्यकर यानी कि हे-, ये हेल्थ, हेल्थी के अंतर्गत ही आ जाता है ना, तो है ना, मतलब ये देखिए यहाँ पे कुछ है तो अगर सभी देखिए सभी मिठाइयाँ स्वास्थ्यकर है तो ये सही हो जाएगा, लेकिन यहाँ कुछ रहता ना तो अब ये गलत हो जाता। कुछ मिठाइयाँ सभी मिठाइयाँ स्वास्थ्यकर है तो सभी यानी कि ये देखिए ये हेल्थी पूरा वाला हो गया और उसके बाद ये स्वीट्स हो गया, तो स्वीट्स ये इसके अंदर सारा ये कैप्चर कर लिया ना, हेल्थी के अंदर ही ना ये स्वीट्स आ गया, तो इसलिए ये जो ए, ये जो आपको दिख रहा है कुछ मिठाइयाँ स्वास्थ्यकर है, ये सही हो जाएगा। उसके बाद देखिए कुछ स्वास्थ्यकर मिठाइयाँ है, बिल्कुल सही। ये अब यहाँ पे देखिए उल्टा कर देता है, कुछ मिठाइयाँ स्वास्थ्यकर है तो अनुसरण नहीं, निष्कर्ष है जो अनुसरण नहीं करता, लेकिन यहाँ पर क्या बोला है कुछ स्वास्थ्यकर मिठाइयाँ है तो ये अनुसरण कर लेगा। बोले बोलिएगा कैसे सर, देखिए यहाँ पे ये तो मिठाई इतना ही है और स्वास्थ्यकर इतना है, तो ये यहाँ इतना ही दूर वाला ही स्वीट्स कैप्चर करेगा ना, लेकिन ये ये वाला जो बच जाएगा, ये फूड जोन का, ये अगर मान लीजिए बच गया तो ये तो स्वीट्स के अंतर्गत नहीं है। फूड में क्या आ जाता है, फूड में बहुत बहुत सारे तरह के पकवान आ जाते हैं, मतलब बहुत सारे प्रकार के मतलब खाने वाले पदार्थ आ जाते हैं। तो यहाँ वाला अनुसरण नहीं ना करे, यहाँ का जो मटेरियल है वो स्वीट्स के अंतर्गत नहीं ना, स्वीट्स तो बस इतना ही आ जाएगा, स्वीट्स इतना ही आ जाएगा। तो हाँ ये सही बोला जाएगा जो कुछ जो कुछ स्वास्थ्यकर है, जो कुछ हेल्थी है, इतना दूर वाला जो स्वीट्स के अंतर्गत आ जाएगा वही मिठाइयाँ है, तो ये भी सही है। अगर यहीं पर ये लिख देता जे ये कुछ मिठाइयाँ स्वास्थ्यकर है तो वो गलत हो जाता, लेकिन यहाँ कुछ स्वास्थ्यकर मिठाइयाँ है क्योंकि स्वास्थ्यकर वाला जो ग्राफ है ये इतना बड़ा है और ये छोटा है, तो ये इतना ही कैप्चर कर पाएगा ना। ये समझ रहे हैं ना हम जो बोलना चाह रहे हैं, नहीं समझ रहे तो कमेंट में कीजिएगा, मैं फिर से इस पर एक स्पेशल वीडियो थ्योरी क्लास ले आएंगे आपको। बस ये बताएं ना, कथन और निष्कर्ष से एक से दो क्वेश्चन आपको आएगा तो आएगा, इसलिए इस पे हम लोग टाइम दे रहे हैं। तो निष्कर्ष वन भी पालन कर रहा है और निष्कर्ष टू भी पालन कर रहा है, दोनों सही है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा क्या, सी हो जाएगा। सी में क्या है, सॉरी सी नहीं, ये देखिए ए हो जाएगा। निष्कर्ष वन और दो दोनों अनुसरण करता है, जो निष्कर्ष वन और दो टू है, वन और टू दोनों अनुसरण करता है। ओके, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, किसी निश्चित कोड भाषा में R E S T R I C T restrict को क्या C T R I S T R E लिखा जाता है। वही S T A R T I N G को क्या लिखा जाता है, N G T I A R S T ये लिखा जाता है। और वही mountain M O U N T A I N को क्या लिखा जाता है, I N T A U N M O. इसको पढ़ने का कोशिश मत कीजिएगा, रीजनिंग में हम बताएं ना, आप जो शब्द दिया रहता है उस पर मत जाइए, जो वर्ड दिया रहता है उस पर वर्ड शब्द और वर्ड पे मत जाइए, आप यहाँ स्पेलिंग पे जाइए, ये कैसे घुमाया जा रहा है, ये लिखा जाता है। तो in E N V E N N इनवेलप को क्या लिखा जाएगा। Okay, E N V E L O P E को क्या लिखा, शब्द में, शब्द कोड में क्या लिखा जाएगा। तो ये जब ऐसा क्वेश्चन आए ना तो सिंपल क्या करना है, इसको पकड़ना है और इससे देख लेना है, इसको ऐसे लिखा जा रहा है, इसको क्या किया जा रहा है ऐसे लिखा जा रहा है, फिर इसको ऐसे लिखा जा रहा है, तो सेम उसी प्रोसेस पे इसको लिख देना है। कैसे, तो देखते हैं। देखिए जैसे क्या है, restrict, R E S T R I C T, restrict है, तो इसको क्या लिखा जाता है, C T R I S T R E. यहाँ आपको कुछ देखने को मिल रहा है। देखिए क्या किया है कि देखिए यहाँ से आप लोग सी, जैसे पहले इसको देखिएगा सी टी, सी टी आपको कहाँ दिख रहा है, देखिए सी टी यहाँ दिख रहा है। उसके बाद देखिए सेकेंड देखिए आर आई, आर आई कहाँ दिख रहा है, देखिए आर आई यहाँ दिख, देखने को मिल रहा है। देखिए तो उसके बाद क्या है, उसके बाद एस टी, फिर एस टी यहाँ मिल देखने को मिला, उसके बाद फिर आर ई। तो ये देख रहे हैं, मतलब दो दो पेयर में इसको उल्टा कर रहा है। तो इसको कैसे करना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नंबरिंग कर लेना है। नंबरिंग के बाद क्या करना है, इसको सेम नंबरिंग में जैसे देखिए सेवन एट, उसके बाद क्या किया है, यहाँ पे केवल चेंज कर दिया है, आर आई लिख दिया, फिर फाइव सिक्स, ओके। उसके बाद देखिए फिर क्या थ्री फोर, यानी कि ऐसे ऐसे घटते से बढ़ते seven eight five six three four, दो दो पेयर में किया, पेयर में किया है। उसके बाद क्या है वन टू, तो वन टू यहाँ पे ये हो गया। तो इस तरह को क्या किया है वो लिख दिया है। सेम उसी तरह जो S T A R T I N G है इसको भी क्या किया है, देखिए सेवन एट क्या किया है, देखिए seven eight five six three four one two, तो इसी फॉर्मेट में इसको लिख दिया गया है। तो आपको सेम उसी प्रकार जो इन्वेलप है E N V E L O P E, इसको क्या कर लेना है, सबसे पहले नंबरिंग कर देना है। नंबरिंग तो वन से लेके एट तक आ जाएगा। तो पहला क्या क्या सेवन एट, तो सेवन एट को क्या सेवन के जगह पी ई है तो पी सेवन एट के जगह पी लिख देना है। फिर क्या करना है, दो दो पेयर में करना है, फाइव सिक्स यानी कि जोड़ा बना के करना है, फाइव सिक्स यानी कि एल ओ, देखिए फाइव सिक्स एल ओ है ना तो एल ओ लिखा गया। थ्री फोर, थ्री फोर बोले तो वी ई, वी ई लिखा गया। वन टू, वन टू बोले तो ई एन लिखा गया। तो इसी तरह आपको ये कहाँ P E L O V double E N कहाँ पे है, तो ये पी जो आपको दिख रहा है P E L O, P E L O कहाँ है, P E L O, option number B इसका सही आंसर हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। Okay, P E L O V double E N ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। मतलब समझ रहे हैं ना, ये सब आप प्रैक्टिस कीजिएगा ना तो इजीली कर दीजिएगा। इसलिए ना ये सब क्वेश्चन करवा रहे हैं ताकि अभी दिमाग उस टाइम जाइएगा तो क्या रिसर्च करने जा रहे हैं क्या एग्जाम में, तो प्रैक्टिस आपको पहले ही करना पड़ेगा ना। तो इसलिए ना study with crazy Guru team है जो चारों सब्जेक्ट का जो प्रैक्टिस सेट है, थ्योरी क्लास है, सारा क्लास ला रहा है। ओके, और ई बुक इसलिए बोले हैं, ऑनलाइन तो आपको पढ़ना ही है, plus offline is equal to selection.
ओके, तो इसलिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों आपको पढ़ाई करना है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री देख लिए, क्वेश्चन नंबर फोर देख रहे हैं। दिए गए विकल्प में से उस आकृति को चयन करें जो निम्नलिखित श्रृंखला को प्रश्नवाचक चिन्ह जो ये स्थान पे प्रतिस्थापित कर सकती है। ए बी सी डी, ये कुछ इस तरह के आपको क्या दिया गया है, ऑप्शन दिया गया है। तो देखिए क्या किया है, इसमें द और ब और ऊपर और नीचे वाला ट्रिक याद रखना है। जैसे ये ऊपर हो जाएगा, ये जो नीचे आ जाएगा, नीचे वाला, इधर इधर हमेशा दाहिना और इधर बायां, जिधर से आप लिखते हैं उधर दाहिना मान लीजिएगा और इधर बायां मान लीजिएगा। तो ये क्या है, देखिए तीर है जो क्या इधर नीचे के तरफ है, क्या नीचे के तरफ है। उसके बाद फिर क्या किया, ये इसको तीर को नीचे के तरफ है तो इसको दाहिना ले लिया, सॉरी दाहिना नहीं, अगर इस वाला आकृति में देखते हैं तो द इधर आ जाएगा और ब इधर आ जाएगा। तो ये एरो है, एरो है, एरो बायां चला गया अगर नीचे के तरफ है तो, और ये जो ये आपको रेक्टेंगल दिख रहा है जो ये कहाँ आ जाएगा, दाहिना आ जाएगा। तो सेम उसी तरह यहाँ पे आपको क्या करना है, ये देखिए एरो है जो तीर का निशान है वो ऊपर की जगह है, ऊपर की साइड है, ऊपर यू ऊपर है ना, ऐसे ऊपर है, और यह ये नीचे है, नीचे था तो ये कहाँ दाहिना बायां आ गया था ब और द वाला में। तो अगर मान लीजिए ऊपर है तो ऊपर है तो ये किधर चला जाएगा, ऊपर है तो ये एरो है, अगर इस फिगर में डाल लेंगे तो इधर दाहिना इधर बायां हो जाएगा और इधर ऊपर हो जाएगा, इधर नीचे हो जाएगा। तो क्या होगा कि इसमें क्या होगा, ये अगर एरो ऊपर है तो ये दाहिना चला जाएगा। लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, यहाँ एक था तो यहाँ दो आ गया, तो यहाँ तीन है तो यहाँ कितना चार आ जाएगा। इस तरह के आपको देखने को मिलेगा, इस तरह के चार, और ये दाहिना साइड एरो दिखने दिखेगा और ये रेक्टेंगल वाला है जो यहाँ पे लगा रहेगा। ओके, तो ये आपको चार जो दाहिना साइड आपको कहाँ देखने को मिल रहा है, इसमें देखिए, इसमें तो एक ऐसे एरो है, एरो एरो तो सेम साइड है ना, तो ये नहीं होगा। बी क्या है, ये नीचे तरफ नहीं ना होगा, ऊपर है तो या तो ऊपर गया है तो दाहिना बायां बाद में खेल रहा है, तो क्या है। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये आपको सही हो जाएगा, ये सही है, लेकिन क्या है कि ये जो रेक्टेंगल है ये सीधा आकार में नहीं है, ये इस तरह 45 डिग्री एंगल के अनुसार है। ओके, तो एंगल ये 45 डिग्री एंगल के अनुसार है ना, और ये सीधा ऐसे रखा गया है 90 डिग्री पे, तो ये 45 डिग्री पे है, तो इसलिए इसका आंसर सी हो जाएगा। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो देखिएगा, देखिए इसमें क्या किया है, समझने का खेल है। ये एरो है जो नीचे है, तो इधर इस फिगर में हम लोग बायां इधर मानते हैं, हमेशा याद रखिएगा, दाहिना इधर मान लीजिएगा, तो किधर बायां साइड मुड़ गया। उसके बाद ये ऊपर है, अगर मान लीजिए एरो ऊपर है तो इस साइड दायां साइड मिलेगा, मुड़ेगा ना, क्योंकि अगर एरो नीचे है तो ये बायां मिलता है, तो एरो ऊपर होगा तो क्या है दायां साइड। उसके बाद यहाँ एक तीर का निशान है तो यहाँ दो हो जाएगा, यहाँ तीन है तो अगला में चार हो जाएगा, और ये, ये सेम का सेम है, ये मतलब इमेज है वो सेम का सेम है। ओके, तो इसलिए इसका आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
उस विकल्प को चयन करें जो पांचवें पद से उसी स्थान पर संबंधित है, जैसे कि दूसरा पद पहले पद से। ये जो देखिए उस स्थान को संबंधित का ये जो खाली स्थान है, रिक्त स्थान, तो इसको ऐसे संबंधित करना है, ये जैसे कि ये पहला जो है ना ये दूसरा से संबंधित है, दूसरा और ये तीसरा है ये चौथा से संबंधित है, तो सेम पांचवा से क्या छठा संबंधित होना चाहिए। तो देखते हैं क्या है। जैसे देखिए आई, ये चौदह मत मान लीजिएगा, आई फोर डी है, इसको जो किस तरह लिखा जा गया है, तो इसको आपको लिखा गया है किस किस आकार में, तो जी नाइन एफ में। तो कैसे, तो देखिए इसलिए ना हम बोल रहे हैं कि ये जो लास्ट में हम ये दे रहे हैं आपको ए से लेके जेड तक सीधा क्रम में, ए को वन लिखेंगे, बी को टू लिखेंगे, सी को थ्री लिखेंगे, वैसे जेड को छब्बीस तक। और एक बार जेड को एक से लेकर ए को हम लोग छब्बीस उल्टा क्रम में ये आपके खून में घुसा रहना चाहिए। सेम उसी तरह वन का स्क्वायर से लेके थर्टी का स्क्वायर तक आपके खून में घुसा रहना चाहिए। सेम उसी तरह वन के क्यू से लेके और ट्वेंटी का क्यू तक आपके खून में घुसा रहना चाहिए। जब रीजनिंग और एप्टीट्यूड अगर सही से आप तैयारी कर रहे हैं तो ये चीज़ आपको खून में घुसा लेना है। देखिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ऐसे तो जो लोग भी हमारे ई बुक ले चुके हैं वो ग्रुप में ज्वाइन है, व्हाट्सअप ग्रुप में, तो उनको ये सब सेंड कर दिया जाएगा। ओके, तो उनको ये क्या है करने की ज़रूरत नहीं है, ये स्क्रीनशॉट लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये पीडीएफ आपको सेंड कर दिया जाएगा। तो क्या है देखिए I four D, I I four D, तो इसको क्या लिखा गया है, इसको लिखा गया है जी, जो दोनों में रिलेशन बनाया गया है जी नाइन एफ है। तो आई में क्या किया है, अगर मान लीजिए आई है, इसमें क्या करना है, इसमें भी आपको खेला खेलना है। देखिए आई है तो ये फर्स्ट वाले को जी के साथ संबंध करना है जिसमें क्या मतलब कम हो रहा है। तो आई, आई से अगर हम लोग देखिए यहाँ इसलिए ना बोले ये इमेज जो बनाया गया है, आई से हम लोग अगर आई से आई से दो पीछे जाते हैं तो जी आ जाता है, एक दो माइनस दो पीछे जाने पे क्या जी आ जाता है। उसके बाद देखिए फिर क्या है, क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये देखिए, हाँ उसके बाद आई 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 से हम लोग कितना दो पीछे जाते हैं तो क्या आ जाता है, आई से दो पीछे जाते हैं तो जी आ जाता है, तो यानी कि आई से दो पीछे जाके जी। उसके बाद फोर है और नाइन है, तो टू का स्क्वायर क्या है, फोर है, टू का स्क्वायर हम लोग फोर है तो फोर लिख देंगे। लेकिन नाइन किसका स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि टू में टू में प्लस वन ऐड करके स्क्वायर कर दिया है तो वही extra four is equal to nine, यानी कि यहाँ दूस जो ये पहल, पहला नंबर में जो ये सेकेंड वाला है फोर है, उसको नाइन से हम लोग मैच करते हैं, तो दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो टू का स्क्वायर कितना हो गया, फोर हो गया। लेकिन इसमें टू प्लस वन का स्क्वायर कर देंगे तो थ्री का स्क्वायर कितना, नाइन, ये नाइन लिखा गया। उसके बाद डी है, तो डी से कितना A B C D, ई एफ, यानी कि प्लस टू एक और दो, प्लस टू आगे जाने पर एफ आ जाता है। तो डी में देखिए प्लस टू आगे गए तो एफ आ गया। तो सेम इसको इसी तरह मतलब आई फोर डी को जी नाइन एफ लिखा गया है। सेम उसी तरह हम लोग सेकेंड वाले को, ये जो सेकेंड वाला दिया गया है, ये अनु, ये अगर मैथ में रहते तो ये अनुपात और समानुपात बोलते। ओके, तो ये अनुपात दिया गया है, तो ये अनु, ये दोनों अनुपात को हम लोग देखते हैं, मैथ, मैथ के तरीके पर ही हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए एल सोलह एस है, इसको क्या लिखा गया है अनुपात में, जेड पच्चीस क्या है, यू है। तो इसको भी कैसे ए, पहला एल को पकड़ेंगे और जेड, तो एल और जेड में हम लोग देखते हैं कि अगर एल में हम लोग अगर पीछे दो जाएंगे, एल के पीछे दो जाएंगे तो क्या आ जाए, जेड नहीं जे है क्या, सॉरी ये जेड बोला गया, जे है, क्या है, जे है। तो यहाँ पे एल से हम लोग दो पीछे जाएंगे तो जे आ जाएगा। कैसे, यहाँ देखिए एल से हम लोग दो पीछे जाएंगे, एल है और यहाँ क्या है, जे है, तो एल से वन टू माइनस टू पीछे गए तो जे आ गया। सेम उसी तरह क्या है, देखिए सेम उसी तरह आपको यहाँ पे ये देखने को मिल रहा है कि यहाँ पे सोलह है, तो सोलह किसका, इसलिए ना स्क्वायर देख रहे हैं कैसे ए बी सी डी भी आपको इसमें घुसाया है, स्क्वायर वाला भी घुसा दिया है। सोलह यानी कि चार का स्क्वायर है, तो चार क्या किए थे, यहाँ दो का स्क्वायर चार था तो इसमें टू प्लस वन का स्क्वायर कर दिए थे। तो सेम इसी तरह फोर का स्क्वायर है तो फोर प्लस वन का स्क्वायर कर देंगे, यानी कि फाइव का स्क्वायर यानी कि पच्चीस, तो पच्चीस यहाँ पे है, तो सेम ट्रिक फॉलो हो रहा है ना। सो देखिए सोलह है और पच्चीस है, फोर का स्क्वायर सोलह हो गया, फोर प्लस वन का स्क्वायर करेंगे तो सोलह और पच्चीस हो गया। उसके बाद देखिए फिर क्या है, ये देखिए एस है और यू है, तो एस के दो आगे जाइएगा ना, यहाँ भी डी के दो आगे गया था, एफ आया था, तो एस से दो स्टेप आगे जाइएगा तो क्या आ जाएगा, यू आ जाएगा। वो आप वो जो टेबल दिखाए थे उसमें आगे जाके देख सकते हैं। तो सेम उसी तरह हमको क्या करना है, डब्लू सिक्सटी फोर और आर में सेम यही प्रोसेस पे क्या करना, कर देना है। क्या ये जो क्वेश्चन में दिया गया है ये दोनों प्रोसेस में था, ये अगर रेशियो में हम लोग देख रहे थे वही रेशियो के अनुसार आगे जाना है। जैसे देखिए यहाँ हम लोग फर्स्ट वाले को डब्लू पकड़ लेंगे, तो देखिए ये है क्या फर्स्ट डब्लू, तो डब्लू में क्या है, डब्लू में अगर हम लोग क्या करेंगे माइनस दो पीछे जाएंगे, क्योंकि सब में पहला बार में क्या किया गया है, पहला बार में माइनस दो पीछे गया है, तो यू आ जाएगा, तो पहले तो यू हो जाएगा। उसके बाद क्या है सिक्सटी फोर है, सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर किसका स्क्वायर होता है, आठ का स्क्वायर, एट का स्क्वायर कितना होता है, सिक्सटी फोर होता है। तो सिक्सटी फोर यानी कि ये तो हो गया पहले वाला सिक्सटी फोर एट का स्क्वायर। फिर क्या करेंगे एट प्लस वन का स्क्वायर और जो लिखेंगे लिखा जाएगा ना नेक्स्ट वाला, तो नाइन का स्क्वायर यानी कि एट्टी वन, तो क्या हो जाएगा यू के बाद एट्टी वन आ जाएगा। उसके बाद आर है, W eight sixty four R है, है ना, डब्लू सिक्सटी फोर आर है। तो फिर लास्ट वाले में क्या करते थे, आर में हम लोग प्लस टू आगे जाते थे, दो स्टेप आगे बढ़ते थे। तो आर में आर, आर आर के बाद आर एस टी, यानी कि यहाँ पे टी आ जाएगा। ओके, तो यानी कि यहाँ पे क्या आ जाएगा, यू एट्टी वन और टी। तो ये ऑप्शन नंबर कहाँ पे दिया गया है, U eighty one T, option number B में होगा। मतलब जे जो इस तरीका में यहाँ पे रेशियो में दिया गया था ना, सेम उसी ट्रिक पर हम लोग तीसरा भी जो ये पचमा दिया गया है, पचमा से छठा को हम लोग रिलेशन बैठा दिए हैं, एनालॉजी का ये क्वेश्चन है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। उसके बाद देखिए question number seven six, question number six क्या है, दर्पण में दाईं ओर रखे जाने वाले, दर्पण को दाईं ओर, फिर देखिए ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट के इधर दाईं हो गया, जिधर से आप लिख रहे हैं, जिधर आपका दाहिना हाथ है उधर दाहिना मान लेना है, इधर बाईं ओर है। तो क्वेश्चन में ही बोला है दाईं ओर क्या है, जो मिरर रखा गया है, दर्पण के दाईं ओर रखे जाने वाले, दर्पण को दाईं ओर रखे जाने पर, किसको, ऑब्जेक्ट से दाईं ओर, इधर है ना दाईं ओर रखे जाने पर दी गई आकृति, ये जो ऑब्जेक्ट दी गई है, इस ऑब्जेक्ट को दी गई आकृति से बनने वाले दर्पण प्रतिबिंब चयन चयन दिए गए विकल्पों में से कीजिए। ए बी सी डी जो विकल्प दिया गया है उसमें से करना है। तो देखिए जब मिरर का क्वेश्चन आए ना, तो हम बचपन से ही आपको बताते आ रहे हैं कि जब मिरर का क्वेश्चन आए ना, तो क्या है कि उसमें ऊपर और नीचे, जैसे ये मान लीजिए क्या है कि ये एरो है, तो ये नीचे नहीं होगा, लेकिन क्या होगा, जो साइड अगर इधर दाहिना दिख रहा है ना और इधर बायां दिख रहा है, तो ये मिरर में क्या होगा कि आपको बायां वाला साइड दायां में दिखेगा और दायां वाला साइड बायां में दिखेगा। क्योंकि आप अपने मान लीजिए आपके फेस है, फेस पर कोई कट है, दाग है या तिल का निशान है, मोल ऑन फेस है, तो क्या अगर मोल ऑन फेस अगर आपके रियल में दाहिना साइड है तो वो मिरर में आपको कहाँ दिखेगा, बायां साइड दिखेगा, और बायां साइड होगा तो वो दाहिना साइड। वो ये ऐसा नहीं ना है कि मिरर में आप देखते हैं तो आपका चेहरा ही उल्टा दिखाई देता है, यानी कि उल्टा सीधा इसमें नहीं होता, केवल दायां और बायां में परिवर्तन हो जाता है। तो देखिए उसके बाद इसमें हम लोग देखते हैं ये एरो इस साइड है, ये एरो इस साइड इस आकार में है, तो ये एरो इधर जो एरो ऐसे दिया है, ये किधर से बायां और दायां इधर है, तो इधर इधर अब मिरर पे कैसे बनेगा, ये एरो कुछ इस आकार से स्टार्ट हो जाएगा, ऐसे बनेगा, ऐसे बनेगा। ओके, तो इसका मतलब है ये तो बी नहीं होगा। उसके बाद ये देखिए इस ए सी बी में अब खेला है। उसके बाद ए सी बी में देखते हैं, बी तो नहीं होगा क्योंकि सेम तो हो नहीं सकता है। उसके बाद देखिए ये बी सी बी में ये देखिए ये आपको ये जो ऐसे ये ऐसे देखिए ये जो घेरा हुआ दिखाई दे रहा है ऐसे वाला, ये किधर दाहिना साइड है, तो वहां जाके कहाँ बनेगा, बायां साइड बनेगा। तो बायां साइड में कहाँ कहाँ पे है, देखिए बायां साइड में आपको यहाँ भी दिख रहा है, यहाँ भी दिख रहा है, यहाँ भी दिख रहा है, लेकिन ये वाला कुछ अलग दिख रहा है। ओके, और ये और ये सेम दिख, यानी कि ये डी कट जाएगा। देखिए डी है जो इस, इस आकार में नहीं ना काटा है, ये कुछ अलग ही आकार में कट कर दिया है, ये जो आकृति है। लेकिन जो ये ए और सी है इसमें सही है, ये इसी आकार में काटा गया है। उसके बाद क्या है फिर, फिर देखिए ये जो ये कट है ये ऐसे ऐसे दाहिना साइड है, तो इधर किधर आ जाएगा बायां साइड, यानी कि ये वाला हो जाएगा, किधर हो जाएगा ये वाला हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर आपको देखने को मिल जाएगा सी, सी हो जाएगा, क्योंकि देखिए ये जो कट है ये, ये देखिए ये कट है ऐसे हो जाएगा, इधर इधर है किधर साइड दाहिना साइड, तो इधर आके बायां साइड हो जाएगा। और ये देखिए कितने लोग हैं जो बोल रहे हैं सर दोनों इमेज तो सेम है, बिल्कुल सही बात है, दोनों इमेज सेम है, लेकिन यहाँ पे ये देखिए ये कॉर्नर पे यहाँ पे टच किया है, यहाँ से भी ये ऐसे भी निगलेक्ट कर सकते हैं। कैसे, देखिए ये जो टचिंग है ये कॉर्नर से काटा है, लेकिन यहाँ पे आप देखिए कॉर्नर से हल्का ऊपर है ना, तो इसलिए क्या किया गया है जो इसका आंसर सी हो जाएगा, क्योंकि कॉर्नर से ये कटा है। सेम देखिए भले दायां बायां में परिवर्तन हो जाता है, लेकिन आपका चेहरा आपका ही चेहरा वहाँ दिखाई देता है ना, बड़ा छोटा है। और यहाँ मिरर बोले तो समतल दर्पण ही मान लीजिएगा, ये नहीं ए, साइंस में चले जाइएगा जो सर इसको हम लोग उत्तल दर्पण मान लेते हैं जो प्रतिबिंब उसमें बड़ा बनेगा, और, और नहीं सर अवतल दर्पण मान लेते हैं जो प्रतिबिंब बड़ा बड़ा बनेगा, और उत्तल दर्पण मान लेते हैं जो ऑब्जेक्ट से प्रतिबिंब क्या है छोटा बनेगा। ऐसा नहीं, आपको जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है उतना बड़ा ही ऑब्जेक्ट, वैसे ही सेम ऑब्जेक्ट आपको मिरर में भी समतल दर्पण में भी देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर क्या एट देखते हैं, सेवन देखते हैं। देखिए सेवन को समझाना तो बड़ा मतलब इसमें वो है क्रिटिकल क्वेश्चन है, लेकिन आप प्रैक्टिस कीजिएगा तो इजीली समझ जाइएगा। कैसे, देखिए ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन समझ गए तो एक मिनट में बना दीजिएगा, और नहीं समझे तो पाँच मिनट से छः मिनट इसी में टाइम बर्बाद कर दिया। आपको टाइम बर्बाद, वन आवर का एग्जाम साठ मिनट में आपको सेवेंटी फाइव क्वेश्चन करना है, तो टाइम अभी से प्रैक्टिस कीजिएगा तब ना मैनेजमेंट होगा, नहीं तो नहीं ना हो पाएगा। तो वो इसलिए मैनेज आपको करना है, मैनेजमेंट आपको देखना है टाइम का, तो बस ध्यान देना है। जैसे देखिए टी है तो टी यहाँ बीच में आ गया, उसके बाद देखिए एस है तो ए, ए, मतलब ऐसे एक एक करके देखना है। उसके बाद देखिए एस है तो एस यहाँ पे देखिए ये घर छोड़ के यहाँ पे पहुंच गया, यानी कि एक स्टेप आगे बढ़ रहा है, तो ए, एक स्टेप आगे बढ़ रहा है। सेम उसी तरह यहाँ पर नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि ए, क्या होगा कि ये, ये है, ये एक स्टेप यहाँ ये छोड़ के यहाँ पे आ जाएगा, स्टार स्टार स्टार, तो स्टार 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 यानी कि यहाँ पर भी स्टार है, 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 तो स्टार से तो पता नहीं चला। उसके बाद टी है तो टी यहाँ आ गया है, तो टी यहाँ आ गया है, तो ये, ये जो आपको ये वाला जो रेक्टेंगल दिया गया है तो ये रेक्टेंगल ये बीच में आ जाएगा, तो यहाँ तो ट्रायंगल है यानी कि ये तो कट गया।
बी में देखते हैं रेक्टेंगल, हाँ बी में हो सकता है, लेकिन सी में भी रेक्टेंगल है तो बी और सी में लड़ाई, और डी में भी है। तो देखिए स्टार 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 और रेक्टेंगल से नहीं, एक, एक तो न, ए, जो ऑप्शन नहीं है वो नहीं होगा। अब हम लोग क्या देखते हैं, स्टार तो देख लिए, उसके बाद ये देखिए ये जो आपको ये ऐसे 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 जो रेक्टेंगल पेंट किया हुआ दिख रहा है, ये भी क्या है, एक स्टेप छोड़ के एक घर छोड़ के यहाँ पे आ गया है ना, यहाँ पे आ गया है। तो सेम उसी तरह ये प्लस है, तो प्लस को हम लोग क्या करेंगे, ये घर छोड़ के यहाँ पे आ जाएगा, तो कुछ यहाँ पे आपको दिखने को मिलेगा। तो यहाँ देखिए यहाँ तो वाई है तो ये तो नहीं होगा, ये तो पहले ही काट दिए थे। बी में हाँ प्लस है तो ये होगा। उसके बाद सी में देखते हैं ये गुना है, ये नहीं होगा। उसके बाद डी में ये रेक्टेंगल है, यहाँ पे नहीं होगा, यानी कि इसका आंसर बी हो जाएगा। तो ऐसे देखिए इस पर हम एक क्लास लाएंगे कि कौन सा क्लास लाएंगे। अभी अगर हम एक एक करके समझाने लगेंगे तो 20 मिनट इसी में टाइम चला जाएगा। कैसे ट्रि-, ट्रिक कैसे क्या करना है क्या नहीं करना है उस पर एक स्पेशल क्लास ले आएंगे, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। चलिए ये तो समझ गए थे, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर बी हो जाएगा। तो ऐसे आपको सॉल्व करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 8, उस विकल्प का चयन करें जो छठी संख्या से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार पहली संख्या दूसरी से, पहली संख्या दूसरी, वही रेशियो और प्रोपोर्शनल जो एनालॉजी का क्वेश्चन है जो उसका दे दिया है। उसके बाद देखिए जिस प्रकार पहली संख्या दूसरी संख्या से और संबंधित है और तीसरी संख्या चौथी संख्या से संबंधित है, तो क्या है कि यहाँ पे ये क्वेश्चन मार्क है, जैसे पहली दूसरी से रेशियो में मान लीजिए ये है तो प्रोपोर्शनल से फिर यहाँ पे ये दोनों का रेशियो दे दिया है। तो सेम अगला है जो, जो पहली दूसरी तीसरी चौथी पांचवी छठी से कैसे संबंध होगा और पांचवी के जगह पे ये जो रिक्त स्थान है यहाँ पे क्या आएगा, तो क्या है 144 और 225। इसलिए ना बोलते हैं ये जो आपको टेबल है ये आपके खून में घुसा रहना चाहिए, एक से स्क्वायर से लेके 30 का स्क्वायर, एक का क्यू से लेके 20 तक के क्यू तक खून में घुसा रहना चाहिए अगर एप्टीट्यूड और रीजनिंग का आप क्लास करते हैं तो। और ए से लेके जेड तक क्या रीजनिंग में ये आपको खून में रहना चाहिए, सीधा क्रम में और उल्टा क्रम में। और ये तो ये आपको एप्टीट्यूड में भी दोनों काम आ जाएगा। ओके, तो ध्यान रखना है ये सब। उसके बाद देखिए क्या है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 8, एक सौ चवालीस रेशियो कितना दो सौ पच्चीस है, तो 12 का स्क्वायर हम लोग जानते हैं 144 होता है, तो 12 प्लस 3 यानी कि 15 का स्क्वायर करेंगे तो 225 हो गया। तो इस अनुसार में यानी कि 12 का स्क्वायर रेशियो 15 का स्क्वायर कर दिया है। सेम उसी तरह एक सौ उनहत्तर रेशियो दो सौ छप्पन है, ठीक है, जो थर्ड और फोर्थ है उस एक सौ उनहत्तर और दो सौ छप्पन है, इस दोनों में देखते हैं। तो इस दोनों में हम देखिए इसको हम लोग क्या करते हैं मैथ के भाषा में, जब दो एक ही बार दो बिंदु का बिंदु दिया रहता है तो रेशियो बोलते हैं, अगर वही चार दे दिया रहता है तो प्रोपोर्शनल यानी कि सम, समानुपात और अनुपात हिंदी में जानते हैं रेशियो, रेशियो एंड प्रोपोर्शनल। तो ये ऐसे मतलब ये रीजनिंग में भी आप ऐसे कर सकते हैं। उसके बाद एक सौ उनहत्तर और दो सौ छप्पन है, तो तेरह का स्क्वायर कितना एक सौ उनहत्तर हो जाता है। फिर दो सौ छप्पन सेम इसी ट्रिक पर बारह प्लस तीन किया तो तेरह प्लस तीन का स्क्वायर करेंगे तो सोलह का स्क्वायर यानी कि सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन हो गया। तो सेम अब क्या करना है, तीन सौ इकसठ, तो तीन सौ इकसठ किसका स्क्वायर होता है, तो उन्नीस का स्क्वायर। देखिए ये टेबल है, इस, इसलिए ना बोलते हैं टेबल आपको खून में घुसा रहना चाहिए। उन्नीस का स्क्वायर कितना, तीन सौ इकसठ। ये सब टेबल आपको अभी से रट के रहना है, तब जाके एग्जाम में टाइम बता बचा सकिएगा। ओके, तो क्या है उन्नीस का स्क्वायर, लेकिन सब में ये क्या दिया है, ये मान लीजिए A A B, A ratio B, तो बी का दे दिया है ए नहीं, तो सब में ए में क्या करते थे, ए का स्क्वायर और रेशियो बी प्लस थ्री का स्क्वायर कर देते थे। तो इसमें ए अगर हमको निकालना रहेगा तो ए क्या करेंगे, ए माइनस ए माइनस मान लीजिए इसका ए नहीं दिया है तो बी माइनस थ्री का स्क्वायर हम लोग कर देंगे ना, वही आ जाएगा ना। तो बी यहाँ पे हमको दिया है सोलह का, ए, ए, क्या है कि देखिए सोलह उन्नीस का स्क्वायर कितना आ जाएगा, तीन सौ इकसठ जो कि दिया है। तो ये ए वाले पूछ रहा है, तो बी माइनस थ्री कर देंगे तो बी माइनस थ्री यानी कि बी कितना है, सो उन्नीस है, उन्नीस का हो जाएगा तो उन्नीस माइनस थ्री यानी कि सोलह का स्क्वायर, तो यहाँ पे दो सौ छप्पन आ जाएगा। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, दो सौ छप्पन करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट नाइन, उस उस विकल्प का चयन करो जो तीसरे अक्षर से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा अक्षर समूह पहले से है। जो दूसरा और जो पहला है दूसरा से संबंधित है, सेम उसी प्रकार जो ये तीसरा और ये जो खाली स्थान वाला चौथा है उससे संबंधित होना चाहिए। तो इसमें क्या करना है आपको, देखिए सिंपल भाषा में जैसे क्या पी जी को क्या वी एम लिखा गया है, तो पी में प्लस सिक्स जाएंगे तो भी आ जाएगा, और जी में प्लस सिक्स जाएंगे तो एम आ जाएगा। तो सेम उसी तरह मतलब प्लस सिक्स पी के प्लस सिक्स के बोले तो, तो पी के प्लस सिक्स बोले, पी से हम लोग पी कहाँ पे है देखिए यहाँ पे, तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः आगे जाने पर भी आ गया ना। उसी तरह सेम क्या है कि जी से प्लस सिक्स आगे जाने पर, जी से प्लस सिक्स कहाँ है, जी देखिए जी यहाँ पे है, इससे प्लस सिक्स जाने पर एक दो तीन चार पाँच छः एम आ गया ना। तो इसको हम लोग क्या सब में प्लस सिक्स ऐड कर दिए हैं, पी में भी, और मतलब आगे छः स्टेप आगे बढ़ के जो अल्फ़ाबेट आया है वो लिख दिया। जी में भी प्लस छः आगे जाने पर क्या आ गया, आगे आया है एम आया है। और जो दिया रहेगा उसको छोड़ के, ये मत जे पी को भी काउंट कर लीजिएगा। अगर मान लीजिए इसमें पी से आगे जाना है तो पी को छोड़ के आगे जाना है, ए क्यू को एक मानना है, दो तीन चार पाँच और छः, छः यहाँ भी पे आया तो भी यहाँ आ जाएगा। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। तो उसके बाद क्या है, तो ए बी, तो ए से हम लोग अगर प्लस सिक्स आगे जाएंगे, ए से हम लोग क्या करेंगे प्लस सिक्स आगे जाएंगे तो जी आ जाएगा। और ए बी है तो बी, बी से अगर प्लस सिक्स आगे जाएंगे तो एच आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, जी एच इसका आंसर आ जाएगा, जो कि कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर बी में है। चलिए उसके बाद देखते हैं क्या है क्वेश्चन नंबर टेन, आज का लास्ट क्वेश्चन है। एक निश्चित कोड भाषा में F A I N T को क्या लिखा जाता है, बीस चौदह नौ चौदह नौ सोलह। और वह उसी तरह जी आर एम ई को क्या लिखा जाता है, इक्यावन इकतीस सतासी कूटवर्ग में लिखा जाता है। उसी प्रकार पी ओ I L को किस कूट भाषा में लिखा जाएगा, तो देखिए जब इस तरह के क्वेश्चन और ये A B C D option दे दिया है, तो देखिए F A I F A I N T, तो टी क्या है, इसको कैसे लिखा जाता है, बीस चौदह नौ सोलह इस आकार में लिखा गया है, one six two zero one four nine one six ऐसे काउंट कीजिएगा, ये नहीं ये बीस चौदह इक्यानवे छः ऐसे मत मान लीजिएगा। उसके बाद ये देखिएगा जे यहाँ पे एफ है, तो एफ यहाँ पे कितने स्थान पे आता है, तो एफ एफ तो सिक्स स्थान पे आता है, लेकिन यहाँ पे शुरू में क्या टू और जीरो दिख रहा है, तो इससे तो कुछ बात बनेगा नहीं। सेम आपको दिमाग दौड़ाना है, यहाँ पे टी देखना है, टी कितने स्थान पे आ रहा है, देखिए टी, टी कहाँ गए, बीसवां स्थान पर। ओ हो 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 हो, मतलब समझ गए ना क्या किया, लास्ट वाले है उसको अंक यहाँ पे लिख दिया है। उसके बाद क्या किया है, उसके बाद वन फोर है, तो वन फोर को वन फोर ए एस, ये भी हो सकता है सर ए के जगह वन दे दे, क्या सही रहेगा, हो सकता है, लेकिन फिर आई है, आई के जगह पर फोर या उनचास कुछ हो सकता है ना, क्योंकि वन से छब्बीस तक ही ना आप लिख सकते हैं, तो ये उनचास तो या फोर नहीं हो सकता है। तो आपको क्या देखना है, एन देखना है, तो एन कैमा स्थान पे है, तो एन देखिए एन कैमा स्थान पे है, एन आपको चौदहवा स्थान पे है, यानी कि देखिए कैसे खेल खेल रहा है, जैसे एन है तो एन को यहाँ पे चौदहवा लिख दिया, सेम उसी तरह उसके बाद क्या है, आई, आई कैमा स्थान पे है, आई यहाँ पे कैमा स्थान पे है, आई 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 बोले तो आई बोले तो आई नौवा स्थान पे है, तो यहाँ पे नाइन लिख दिया है, क्या नाइन लिख दिया है, आई को सेम के सेम लिखा है। उसके बाद फिर क्या ए, अब क्या किया ए इस आकार में आ गया, ए ए पहला स्थान पे। उसके बाद देखिए, उसके बाद ये देखिए टी नहीं, यहाँ पर एफ होगा, गलती टाइपिंग मिस्टेक है तो सुधार कर लीजिएगा, एफ है तो एफ यानी कि यहाँ पे सिक्स, एफ यहाँ पे कहाँ दिख रहा है, देखिए एफ कहाँ पे है, छः स्थान पे है। तो समझ रहे हैं किस तरह खेल खेला है, जैसे काउंट कर लिया है one two three four five, बीच वाले को जस को तस रहने देना, आई का जो संख्या रहेगा नाइन है तो नाइन रहने देना है। ये इधर से शुरू करना है, टी को पहला स्थान, एन को दूसरा स्थान, यहाँ से ए को क्या कर देना, आई तो तीसरा स्थान वाला सेम ही रहेगा, चौथा स्थान वाला यहाँ दूसरा स्थान वाला चौथा पे आ जाएगा, और जो पहला रहेगा वो सबसे लास्ट में टी नहीं एफ होगा, यहाँ पांचवा स्थान पे आ जाएगा। सेम उसी तरह जी आर एम ई को लिख दिया है, तो आपको क्या करना है, देखिए अगर दो यहाँ पे देखिए अब खेल खेला है, तो यहाँ पर पाँच था तो अब क्या है चार ही है, तो यहाँ पे क्या किया है ई पहले ले आया है, एम पहले ले आया है, उसके बाद आर, और सबसे लास्ट में क्या किया है जी को ऐड किया है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो उसी तरह क्या है पी ओ I L, तो यहाँ पर किसको सबसे पहले एल लाना है, तो एल का स्थान पे बारहवें स्थान पे आता है ना, देखिए एल है जो कहाँ बारहवें स्थान पे आता है। उसके बाद देखिए उसके बाद आई, आई के स्थान पे नौवें स्थान पे आता है ना, देखिए नौवें स्थान पे आई के स्थान पे है, फर्स्ट रो फर्स्ट इसमें अंक में देखना है, ये कैमा स्थान पे है, नौवें स्थान पे है।
ये नौवें स्थान वाला हो गया। ओ, ओ कै स्थान पे है, ओ देखिए ओ इसमें कहाँ पे आपको दिखने को मिल जाएगा, ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ ओ पंद्रहवें स्थान पे है, तो ये पंद्रहवें स्थान पे हो जाएगा। उसके बाद देखिए P P P P P P मतलब बोले तो ये देखिए पी, पी क्या में स्थान पे पहला तो यहाँ लास्ट में आ जाएगा, तो ये क्या ये सोलह हो जाएगा। ऑप्शन से भी आप कर सकते हैं। देखिए इसमें तो सबको पहला वाला में लास्ट में है, है ना, सबको देखिए जी है तो यहाँ हमेशा बोलते हैं एफ होगा, टाइपिंग मिस्टेक है। तो क्या है कि यहाँ पे पी है तो लास्ट में सोलह, तो लास्ट में सोलह कहीं ऑप्शन में दिख रहा है क्या? देखिए ये तो नहीं होगा क्योंकि इकसठ है लास्ट में, ये नहीं, सोलह ये हो सकता है। उसके बाद देखिए इसमें भी, मतलब इसमें भी, इसमें, लेकिन हम लोग तो पूरा निकाल चुके हैं, तो निकालने के बाद कितना आया है, बारह नौ पंद्रह, बारह नौ पंद्रह सोलह, ट्वेल्व नाइन ट्वेल्व नाइन, उसके बाद देखिए ट्वेल्व नाइन पंद्रह सोलह, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, है ना, ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर इसका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो चलिए आज का जो सीरीज था यहीं पे समाप्त हुआ। और ये लेटेस्ट 2022 में जो भी एग्जाम हुआ है वहाँ इसी प्रकार के क्वेश्चन रीजनिंग से आए हैं, तो इसमें भी आपको क्या है कि रीजनिंग से ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। बहुत बोल रहे थे सर इजी इजी क्वेश्चन करवा रहे हैं, देखिए इजी से मॉडरेट होते हुए हाई जाइए। इसमें जो बहुत सारे क्वेश्चन है जो मॉडरेट है और बहुत सारे क्वेश्चन इसमें हाई लेवल के जो टाइम कंज्यूम टाइम ज़्यादा ले लेंगे, ओके। तो इसलिए आपको अभी से प्रैक्टिस करना है और ऐसे ऐसे क्वेश्चन आया है, आएगा और आता रहेगा। बस स्टडी विथ Crazy Guru के साथ आपको बने रहना है और सिलेक्शन ले लेना है। Online plus offline equal to selection, online equal to selection. Online तो क्लास चल रहा है, ऑफलाइन आपको ई बुक ले लेना है ताकि उससे प्रैक्टिस भी करना है। ई बुक चार्ज नहीं है, कुछ नहीं है, सेवेंटी रुपीज़ आप लोग देखिए बोले सर इतना कम प्राइस क्यों रखे हैं, अरे हम ये चाहते हैं कि आपको एक छोटा इन्वेस्टमेंट कीजिए ताकि एक ये मोटिवेट बना रहे, नहीं सेवेंटी रुपीज़ पे किए हैं और ये पेमेंट इसलिए ले, ले रहे हैं कि हमारा टीम द्वारा जो वर्क हो रहा है तो टीम को कुछ देना पड़ रहा है ना, तो इसलिए आप मान लीजिए आपको पीडीएफ सेंड किया जा रहा है बार बार, ये क्लास नोट्स ही आपको सेंड किया जा रहा है, तो क्या टीम द्वारा कुछ वर्क किया, आप सेवेंटी रुपीज़ में हमारे साथ जुड़ जाते हैं, टाइम टाइम पे सारे पीडीएफ आपको सेंड किया जा रहा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई डाउट है तो क्या करें, कमेंट में पूछे, और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।